Welcome back to our YouTube channel. हमने जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज स्टार्ट की है, ये सारे क्वेश्चन जो है आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे हुए हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो जो है सारे एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल है। इसमें हम जो है मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस लेकर आए हैं और जो जो है बार बार एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं। तो अगर आप लोग को वीडियो हमारी अच्छी और हेल्पफुल लगा करें तो आप हमारे वीडियो को लाइक और हमारे सब्सक्राइब जरूर किया करिए। इससे हमारा मनोबल जो है और बढ़ता है और ऐसी वीडियो जो है हम आपके लिए ले आ पाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्या है, सोलिटरी। सोलिटरी का मतलब होता है एकांत, मतलब कि लोनली। जो लोग अकेले रहना पसंद करते हैं उसको हम लोग अलोन कह सकते हैं, इंट्रोवर्ट कह सकते हैं और हम लोग रिकल्सिव कह सकते हैं, अनसोशिएबल कह सकते हैं। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनते हैं, Synonyms बनते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए पे हमारा क्या है, सिंगुलर। सिंगुलर का मतलब क्या होता है, जो लोग अकेले रहना चाहते हैं। हम लोग नहीं कहते सिंगुलर मतलब कि अकेले, कहीं ना कहीं इसका अकेले से तात्पर्य है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा जो है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है सेंसिबल। सेंसिबल का मतलब होता है समझदार। जो लोग समझदार होते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं, बहुत ही सेंसिबल इंसान है, नहीं कहते। तो इसका ब्रैनी हो जाएगा, रेशनल हो जाएगा, श्रूड हो जाएगा और डिस्क्रीट हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनते हैं, सिनोनिम जो है बनते हैं। नेक्स्ट हमारा है स्प्लेंडिड। स्प्लेंडिड का मतलब होता है शानदार, सुपर्ब। जो एकदम सुपर्ब होता है उसको हम लोग कहते हैं स्प्लेंडिड। इसको हम लोग ऑप्युलेंट कह सकते हैं, इलस्ट्रियस कह सकते हैं, मैग्निफिशेंट कह सकते हैं। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनते हैं, सिनोनिम्स जो है बनते हैं। नेक्स्ट हमारा स्टबर्न। स्टबर्न मतलब होता है जिद्दी, जिसको हम लोग कहते हैं ऑब्स्टिनेट, हेड स्ट्रॉन्ग कहते हैं, अनयील्डिंग कहते हैं, ऑब्डुरेट कहते हैं, परसिस्टेंस कहते हैं हम लोग और मोलिस भी कहते हैं। ये सब जो इसके इंपॉर्टेंट क्या बनते हैं, सिनोनिम जो है बनते हैं। देखिए ये SSC CGL 2020 में पूछा हुआ प्रश्न है, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है, फ्यूरी। फ्यूरी का मतलब होता है क्रोध, जैसे कि एंगर। ऑप्शन नंबर ए हमारा जो है राइट हो जाएगा। फ्यूरी का मतलब होता है क्रोध, इसको हम लोग कह सकते हैं टेम्पर, रेज, वैक्सेशन और हमारा होता है बाइल और स्प्लीन। ये सब हमारे क्या होते हैं, इसके जो है इंपॉर्टेंट Synonyms होते हैं। नेक्स्ट हमारा है रिस्क। रिस्क का मतलब क्या होता है, रिस्क लेना, यानी कि टेक रिस्क मतलब कि होता है ना पेरिल, डिस्ट्रीज, और हम लोग कह सकते हैं मिसचीफ कह सकते हैं, थ्रीट कह सकते हैं और जियोपर्डी कह सकते हैं, पिटफॉल होता है और हमारा हेजार्ड होता है। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या होते हैं, Synonyms होते हैं। और सीन और क्राइम ये दोनों जो है आपस में क्या है, Synonyms हैं। सीन का मतलब भी हमारा होता है क्या करना, आ, पाप करना होता है और क्राइम का मतलब भी होता है पाप करना होता है। तो इसका हम लोग का क्या हो जाएगा, एक डेलिक्वेंसी हो जाएगा, ऑफेंस होता है और मिसडीड हो जाएगा और इम्पिटी हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम जो है बनेंगे। ये देखिए ये SSC CGL 2020 में पूछा हुआ प्रश्न है।
नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है? एक्सपेंसिव। एक्सपेंसिव का मतलब होता है महंगा या फिर खर्चीला होता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? एक्स्ट्रावैगेंट कहते हैं, लेसिव कह लेविस कहते हैं, और हम लोग प्रीसियस कहते हैं, कॉस्टली कहते हैं, वैल्यूएबल कहते हैं। ये सब हमारे इसके इंपॉर्टेंट क्या होते हैं? सिनोनिम जो होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए पे हमारा जेंटल। जेंटल का मतलब होता है सज्जन, तो ये हमारा नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा माइल्ड। माइल्ड का मतलब होता है जो कोमल होता है उसको हम लोग कहते हैं माइल्ड, ये भी नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा डियर। डियर का मतलब ही हमारा क्या होता है? एक्सपेंसिव होता है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा जो है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है सोबर। सोबर का मतलब होता है जो शांत होता है उसको हम लोग जो है सोबर कहते हैं। तो इसका इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स एक है जो पूछा जाता है उसका ट्रैंक्विल। ट्रैंक्विल जो है बहुत ही पूछा जाता है। ट्रैंक्विल हो जाएगा, सीरीन हो जाएगा, काम हो जाएगा, प्रोपिटिएट हो जाएगा और हमारा शूथ हो जाएगा और एब्स्टिने एब्स्टिनेट हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनते हैं? सिनोनिम जो है बनते हैं। देखिए ये भी SSC CGL 2020 में पूछा हुआ प्रश्न है। नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है? रिटेन। रिटेन का मतलब होता है किसी चीज़ को क्या करना, बनाए रखना, यानी हम लोग क्या कह सकते हैं, प्रिवेंट कहते हैं किसी चीज़ को क्या करना, प्रिवेंट करना, रिजर्व करना और इनहिबिट करना। इसके क्या होते हैं, सब इंपॉर्टेंट जो है सिनोनिम्स होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए पे हमारा है कन्वे। कन्वे का मतलब होता है किसी चीज़ को देना या फिर जो है पहुंचाना, यानी ट्रांसपोर्ट करना, डिस्पैच करना और हमारा डिलीवर करना कह सकते हैं। तो ये भी हमारा नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा डिस्ट्रॉय। किसी चीज़ को क्या करना, डिस्ट्रॉय कर देना यानी डिमोलिश कर देना। इसके लिए इंपॉर्टेंट फ्रेज आता है हमारा, एक होता है knock down, pull down, tear down. इसका भी मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को डिस्ट्रॉय कर देना। और इसको हम लोग स्पॉइल कर सकते हैं, रुइन कह सकते हैं और सबोटेज कह सकते हैं। इसका भी मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को जो है डिमोलिश कर देना यानी डिस्ट्रॉय कर देना। नेक्स्ट हमारा है मेंटेन। ऑप्शन नंबर सी हमारा जो है राइट हो जाएगा। मेंटेन का भी मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को क्या करना, बनाए रखना यानी रिटेन करना किसी चीज़ को। और कंजर्व करना, कंजर्व और प्रिजर्व ये भी जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या होते हैं, सिनोनिम जो है होते हैं। नेक्स्ट हमारा है गेन। गेन का मतलब होता है किसी चीज़ को प्राप्त करना या फिर जो है गेन का मतलब लाभ भी होता है। तो इसके इंपॉर्टेंट जो सिनोनिम्स पूछे जाते हैं, एक हमारा है ऑब्टेन, एक्वायर और प्रोक्यूज, और हमारा एक आता है प्रॉफिट। प्रॉफिट भी हम लोग कह सकते हैं। प्रॉफिट का मतलब भी क्या होता है, गेन करना किसी को या फिर प्राप्त करना या फिर प्रॉफिट कमाना। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट जो है सिनोनिम्स बनेंगे। नेक्स्ट हमारा क्या है, इरुडाइट। इरुडाइट का मतलब होता है जैसे having or showing great knowledge or learning, जिसके मतलब कि बहुत ही ज़्यादा ज्ञान होता है और जो बहुत ही ज़्यादा क्या होता है, विद्वान होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, इरुडाइट कहते हैं। इसको हम लोग विद्वान कह सकते हैं या फिर ज्ञानी कह सकते हैं।
तो इसका हम लोग को क्या बताना है, सिनोनिम जो है बताना है। जैसे हम लोग नहीं कहते ज्ञानी या विद्वान को हम लोग स्कॉलर कहते हैं, लर्न कहते हैं और हमारा सेवेंट कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या है, लर्न। ऑप्शन नंबर डी हमारा जो है राइट होगा। इसका भी मतलब क्या होता है, विद्वान होता है, जो पढ़ा लिखा होता है, ज्ञानी होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, इरुडाइट कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा जो है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है फैशनेबल। फैशनेबल का मतलब होता है मोहित करना, मतलब जो कोई जैसे कि होता नहीं कि वो बहुत ही ज़्यादा फैशन, फैशनेबल यानी कि बहुत ज़्यादा मोहित करने वाला, तो ये भी हमारा नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा इलिटरेट। इलिटरेट का मतलब होता है जो पढ़ा लिखा ना हो, यानी निरक्षर हो, यानी नॉन लिटरेट, और हम लोग इग्नोरेंट भी कह सकते हैं। तो और नेक्स्ट हमारा है स्ट्रॉन्ग। स्ट्रॉन्ग का मतलब क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना, ब्रेव होना, मजबूत होना। ऑप्शन नंबर डी हमारा जो है राइट हो जाएगा। देखिए ये SSC CGL 2020 में जो है पूछा हुआ प्रश्न है। नेक्स्ट हमारा वर्ड है वायलेंट। वायलेंट का मतलब होता है लड़ाका, यानी जो बहुत ही वायलेंट मतलब साइलेंट ना रहे, साइलेंट का अपोजिट होता है वायलेंट, मतलब कि जो हमेशा लड़ाई करना चाहता हो उसको हम लोग क्या कहते हैं, वायलेंट कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा है एग्रेसिव। एग्रेसिव का मतलब भी होता है लड़ाका और जो है झगड़ा करने वाला, उसको हम लोग क्या कहते हैं, एग्रेसिव कहते हैं। इसके जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ईडियम्स आते हैं, ये एक हमारा हॉस्टाइल होता है, बेलीग्रेंट होता है, बेलिकोज हो जाता है और एंटागोनिस्टिक होता है, ट्रुकलेंट होता है, पगनेसियस होता है, हॉकिस होता है, क्वारलसम होता है, ऑफेंसिव होता है। और हमारा ब्रूथल भी पूछा जाता है कभी कभी, और विशियस होता है, विगरस होता है, फेरोसियस होता है, सैवेज होता है। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या होते हैं, सिनोनिम जो है बनते हैं। नेक्स्ट हमारा माइल्ड। माइल्ड का मतलब होता है कोमल, यानी जो टेंडर, लेनिएंट कह सकते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं, माइल्ड कहते हैं। ये भी हमारा नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा है काम। काम का मतलब भी होता है शांत रहना, यानी ट्रैंक्विल, सीरीन, सोबर, क्वाइट, ये सब हमारे क्या होंगे, इसके जो Synonyms होते हैं। और नेक्स्ट हमारा है काइंड। काइंड का मतलब क्या होता है, दयालु, यानी ग्रेशियस, डिसेंट कह सकते हैं हम लोग, माइल्ड कह सकते हैं, लविंग कह सकते हैं। ये सब जो इसके क्या होते हैं, सिनोनिम जो है बनते हैं। देखिए ये SSC CGL 2020 में जो है ये भी पूछा हुआ प्रश्न है। नेक्स्ट हमारा क्या है, कैटास्ट्रॉफिक। कैटास्ट्रॉफिक का मतलब होता है आपत्ति, यानी विनाश, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा क्या प्रॉब्लम हो जाए या फिर आपत्ति आ जाए, उसको हम लोग क्या कहते हैं, कैटास्ट्रॉफिक कहते हैं। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या है, डेलिकेट। डेलिकेट का मतलब होता है नाजुक, कोमल, कोई चीज़ नाजुक होती है, कोमल होती है, उसको हम लोग कहते हैं डेलिकेट कहते हैं। फ्रेजाइल कह सकते हैं, मीक कह सकते हैं, तो ये हमारा नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा है डिजास्टरस। डिजास्टरस मतलब भी क्या होता है, आपदा होता है, आपत्ति होती है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा जो है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है मिस्टीरियस। मिस्टीरियस का मतलब होता है रहस्यमयी, तो ये भी हमारा नहीं। नेक्स्ट हमारा है टफ। टफ का मतलब होता है जो हार्श हो, रिजिड हो, ड्रास्टिक हो, इनफ्लेक्सिबल हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं, टफ कहते हैं।
तो ऑप्शन नंबर बी हमारा जो है राइट हो जाएगा। देखिए SSC CGL 2020 में ये भी पूछा हुआ प्रश्न है। नेक्स्ट हमारा क्या है, डिफिशियंसी। डिफिशियंसी का मतलब होता है किसी चीज़ की कमी होती है उसको हम लोग कहते हैं डिफिशियंसी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए में हमारा क्या है, एबंडेंस। एबंडेंस का मतलब होता है बहुतायत, जो पर्याप्त मात्रा में होता है वो हमारा क्या होता है, एबंडेंस होता है। ये दोनों जो है इसके क्या बनेंगे, Antonyms जो है बनेंगे। तो ये दोनों तो होंगे नहीं, ये दोनों जो इसके क्या बनेंगे, Antonyms बनेंगे। सफिशिएंट का मतलब भी क्या होता है, पर्याप्त होता है। जो चीज़ पर्याप्त मात्रा में होती है उसको हम लोग कहते हैं सफिशिएंट। नेक्स्ट हमारा है अन अनएडिक्वेट। अडिक्वेंसी मतलब होता है, इसका भी मतलब क्या होता है, जो चीज़ अपर्याप्त मात्रा में हो, जिसकी कमी हो, उसको हम लोग कहते हैं अडिक्वेंसी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा जो है राइट हो जाएगा। अडिक्वेसी का जो है इंपॉर्टेंट Synonyms हमारा क्या हो जाएगा, इनसफिशियंसी हो जाएगा, और हमारा स्कैंटीनेस हो जाएगा, स्कारसिटी हो जाएगा, पॉसिटी हो जाएगा, शॉर्टेज हो जाएगा किसी चीज़ का, डर्थ हो जाएगा और मीगरनेस हो जाएगा। ये सब जो इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, Synonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट हमारा इफिशियंसी। इफिशियंसी का मतलब होता है क्षमता, दक्षता, इसको हम लोग क्या कहते हैं, इफिशियंसी कहते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या है, प्रीफर्ड। प्रीफर्ड का मतलब क्या होता है, पसंदीदा। जो हमारा पसंदीदार होता है उसको हम लोग कहते हैं प्रेफर्ड। प्रेफर्ड का इंपॉर्टेंट Synonyms होता है हमारा फेवर और गो फॉर, और हमारा होता है विश, फैंसी, डिज़ायर, ओ वोट फॉर। ये सब इसके इंपॉर्टेंट क्या होते हैं, Synonyms जो है होते हैं। तो हमारा क्या है, ऑप्शन नंबर हमारा है favour, favoured, favoured option number A हमारा जो है राइट हो जाएगा। इसका मतलब क्या होता है कि मतलब कि जो क्या हो हमारा विश हो या फिर फैंसी हो और प्रेफर्ड हो, मतलब पसंदीदार हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं, फेवर्ड कहते हैं। नेक्स्ट हमारा है option number D feared. Feared मतलब होता है आशंका यानी डर, भय होता है, तो ये हमारा नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा है कंपेयर्ड। कंपेयर्ड का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ से तुलना करना, तो ये भी हमारा नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा है एडॉर्न। एडॉर्न का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा पसंद पसंदीदार, यानी love and respect someone deeply, इसको हम लोग कह सकते हैं। तो मतलब किसी को बहुत ही ज़्यादा जो है गहरा से जो है पसंद करना, उसको हम लोग क्या कहते हैं, एडॉर्न कहते हैं। जैसे लव डीपली होता है, इसका Synonyms लव हो जाएगा, बी बी डिवोटेड टू हो जाएगा, होल्ड डियर हो जाएगा, टीजर हो जाएगा और एडमायर हो जाएगा, अप लुक अप टू हो जाएगा, रिवेयर हो जाएगा, आइडोलाइज हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट जो है Synonyms पूछे जाते हैं। नेक्स्ट हमारा है ओवेजन। ओवेजन का मतलब होता है किसी का क्या करना, तालियों के स्वाद साथ जो है स्वागत करना, ताली बजा के जो है किसी का स्वागत करना। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा है सेंसर। सेंसर का मतलब होता है निंदा करना, यानी इसका मतलब होता है कड़ी निंदा करना, अबोमिनेट हो जाएगा इसका Synonyms, ये हमारा जो है नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा प्रिपरेशन। प्रिपरेशन तो आप लोग जानते ही हैं, किसी चीज़ की क्या करना, तैयारी करना, ये भी हमारा नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा है क्रिएशन। क्रिएशन का मतलब होता है डिज़ाइन करना, किसी चीज़ को फॉर्मेशन करना, और हम लोग इसको कह सकते हैं फैब्रिकेशन करना, जेनेसिस कह सकते हैं, ये भी हमारा नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा एप्लॉज। एप्लॉज का मतलब होता है तालियों के साथ जो है किसी का क्या करना, स्वागत करना। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा जो है राइट हो जाएगा। इसको हम लोग कह सकते हैं तालियों के साथ स्वागत करना या फिर जो है सराहना करना कह सकते हैं, हैंड क्लैपिंग, एप्लॉज, चीयर्स, और हम लोग कह सकते हैं ट्रिब्यूट कह सकते हैं। और हमारा जो है एक होता है एक्लेम कह सकते हैं। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या होते हैं, सिनोनिम जो है बनते हैं। और हमारा जो है हम लोग सेंसर का जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है Synonyms आता है, तो सेंसर का भी हम लोग जो है Synonyms देख लेते हैं कि क्या क्या बनेगा। तो हमारा एक होता है कंडेम होता है, ट्वीट होता है और डिनाउंसिएशन होता है हमारा। और हम लोग नहीं कहते क्रिटिसाइज़ करना, मतलब किसी की क्या करना, निंदा करना, सैवेज होता है, एडमोनिश होता है, और हमारा एक होता है रिप्रूव होता है। एक हम लोग नहीं हमर, हमर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, हमर भी जो है पूछा जाता है। और एक हमारा होता है रिवाइल होता है, रिप्रीमेंड होता है। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट जो है Synonyms बनते हैं। अगर आप लोग को वीडियो हमारी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और मेरे सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। Thanks for watching this video.